सही तरीके और समय पर खाएंगे आम तो घटेगा वजन, मान ले एक्सपर्ट की राए गर्मी का मौसम में आम की पैदावार काफी अधिक होती है लोग कई तरह से आम का सेवन करते हैं, जैसे शेक बनाकर, स्मूरी बनाकर या कच्चा खाकर दरसल आम में काफी पोशक तत्व पाए जाते हैं, जिससे कई स्वास्थ्य लाब मिलते हैं आम खाने से कई शारिरिक समस्याओं में फाइदा तो मिलता ही है, साथ ही साथ यहाँ वजन कम करने में भी मदद कर सकता है न्यूट्रिशनिस्ट पूजा मखीजा का कहना है कि आम को वजन घटाने में मदद मिल सकती है, बस कुछ चीजों का ध्यान रखें न्यूट्रिशनिस्ट पूजा मखीजा का कहना है कि आम को काट कर तो खा सकते हैं लेकिन मैंगो शेक, स्मूधी या आमरस पीने से बचे क्योंकि ऐसा करते समय उसमें एक स्टा चीनी मिलाई जाती है जो कैलोरी को बढ़ाती है न्यूट्रिशनिस्ट रुजुता दिवेकर का भी कहना है कि मैंगो न केवल सुरक्षित है बल्कि डाइबिटीज और मोटा पे वाले लोग भी इसे खा सकते हैं इसमें फाइबर, एंटिक सिजन्ट और फाइटो न्यूट्रेंट्स अधिक होते हैं दिवेकर के इंस्टा पोस्ट में बताया था कि दुनिया भर के डाइबिटीज और्गनाइजेशन आम सहित ताजा और मौसनी फल खाने की सलाह दे दे हैं फाइबर का हाई सोर्स होने के कारण आम पेट को भरा महसूस कराता है और वजन कम करने में मदद कर सकता है आम में मौजूद भी विटामिन नाल रख कोशिकाओं के उतपादन में मदद कर सकते हैं जो मस्तिश की कार्यक्षमता में सुधार और फैट बर्निंग में मदद कर सकते हैं आम का गलाइसेमिक इंडेक्स 51 होता है जो इसे तकनीकी रूप से लोगलाइसेमिक इंडेक्स की श्रेनी में रखता है यदि किसी को डाइबिटीज है तो उसे आम खाने से पहले एक्सपर्ट की सलाह लेनी चाहिए आम फाइबर और विटामिन C से भरपूर होता है, जो पाचन में सुधार करने और ब्लड लिपिड लेवल को कंट्रोल कर सकता है कॉलिस्ट्रॉल लेवल को सुधारने में भी आम फाइदे मंद हो सकता है आम में विभिन्न प्रकार के विटामिन, खनेज और एंजाइम होते हैं, जिनका कार्डियो प्रोटेक्टिव प्रभाव होता है और यहां हरिदय रोक के जोखिम को कम कर सकता है आम में जैकसेंथिन और कैरोटीन दो यौगिक पाए जाते हैं, जो आमको और प्वचा को फ्री रेडिकल्स और उम्र बढ़ने से होने वारे नुकसान से बचाते हैं आम में मौजूद फेनोलिक यौगिक लिवर डैमेज, सूजन और मोटा पे सहित पुरानी स्थितियों को रोकने में मदद कर सकते हैं कितना आम खाना चाहिए और किस समय एक्सपर्स के मुताबिक प्रतिदिन दो कप या 330 ग्राम से अधिक आम नहीं खाना चाहिए एक सौ ग्राम में लगभग 60 कैलोरी होती है आम को कभी भी खाने के साथ नहीं खाना चाहिए हमेशा ब्रेक्फास्ट या स्नैक्स में खाएं